अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और tech bol chal की नई और फ्रेश एपिसोड में हम आपको welcome कहते हैं। वैसे तो भाई पाकिस्तानी मार्केट बड़ी अनइवन और बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है मोबाइल फ़ोन फील्ड्स में लेके, स्पेशली इलेक्ट्रॉनिक्स की प्रोडक्ट को लेके। लेकिन बहुत सारी जो है वो मेरे पास अपडेट्स इकट्ठी हुई हुई थी, तो आज को 10-15 दिन बाद मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ, इस सीरीज़ की वीडियो दे रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ बहुत जल्दी रिवाइव भी हो जाएगी Pakistan की इंडस्ट्री, और तब आपको जो वीकली तीन वीडियोज़ हम लोग प्रोवाइड करते होते थे इस सीरीज़ की, वो भी आपको प्रोवाइड करने लगेंगे। बहरहाल आज की इस वीडियो में कुछ गूगल के बारे में अपडेट आ रही है और इस तरीके से samsung A54 के बारे में भी अपडेट आ रही है और पाकिस्तानी मार्केट में कुछ फोन्स आने वाले हैं उनके बारे में भी हम बात करेंगे। बहुत सारी अपडेट्स हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी कर सकते हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। वेल दोस्तों, सबसे पहले tech bol chal की बात करते हैं तो भाई फोल्डेबल फोन्स are future, ये हम लोग 2020-21 में भी डिस्कस करते थे। अब फाइनली गूगल भी इस रेस में आने वाला है। गूगल के कुछ फोल्डेबल फोन्स के इमेजेस सामने आ चुके हैं और ये बताया जा रहा है कि 2023 में गूगल अपना फोल्डेबल फोन भी लेके आएगा। मतलब फोल्डेबल वाली जो इंडस्ट्री है ना उसके अंदर भी काफी टफ टाइम देने वाला है। यहाँ अगर कुछ लुक की बात करते हैं तो गूगल 7 प्रो के टाइप का आपको कैमरा मॉड्यूल रियर पर मिलेगा और जो स्क्रीन के बेजल्स हैं वो काफी कम है। और गूगल जब से टेंसर चिपसेट अपनी बनाना स्टार्ट किया ना गूगल ने, तब से काफी पावरफुल प्रोडक्ट जो है ना वो मार्केट में लेके आता है। तो राइट now देखते हैं कि 2023 में गूगल कितना पावरफुल फोल्डेबल फोन लेके आता है और कैमरा इंप्रूवमेंट कहां तक लेके जाता है। वैसे राइट now हम लोगों ने देखा कि ओप्पो ने भी फोल्डेबल लॉन्च कर दिया, वीवो ने भी लॉन्च किया है, इस तरीके से हुआवे, xiaomi, Samsung सभी फोल्डेबल वाली रेस में घुस गए हैं। बट चिपसेट शॉर्टेज ने इनको थोड़ा सा स्लो डाउन जरूर किया है, बट उम्मीद करते हैं कि 2023 में फोल्डेबल वाला जो ट्रेंड है, एक तो वो इकोनॉमिकल भी होगा और साथ के साथ जो है ना उसमें हमें नंबर ऑफ वैरायटी भी जरूर देखने को मिलेगी। तो let's see 2023 में क्या बनता है क्या नहीं। और वहीं पर अपनी अगली tech bol chal की बात करते हैं तो गूगल भाई सिर्फ फोल्डेबल फोन नहीं बना रहा, गूगल ने जब से अपनी चिपसेट इंट्रोड्यूस करवाई है ना तो samsung उसका फैन हो गया है। और एक और चीज, samsung को अब रियलाइज हुआ है कि हमने एक्सोनिस वाली जो हार्डवेयर है ना उस पर टाइम ही ज़ाया किया है, उसको टाइम टू टाइम अपग्रेड नहीं किया। तो अब samsung जो है वो गूगल और AMD के साथ कुछ कोलैबोरेट कर रहा है अपने हार्डवेयर्स बनाने के लिए, जिसमें यह कि हमें 2024-25 में जो S series की डिवाइसेस होंगी, जो फ्लैगशिप सीरीज की डिवाइसेस होंगी, उनके अंदर हमें जीपीयू AMD का मिलेगा। और AMD वाला जीपीयू हम लोग सोच रहे थे कि अभी 2023 या 22 में मिल रहा है, बट राइट now इस चीज़ को डिनाई करता है samsung. अब फिलहाल इस चीज़ को 2024-25 तक ले जाया गया है। तो आपको AMD का जो है जीपीयू मिलेगा और वहीं पर सीपीयू प्रॉबेबली जो है वो गूगल की कोलैबोरेशन के साथ जो है वो लॉन्च किया जाए। तो let's see, 2024 बहुत दूर है भाई, बस एक छोटी सी खबर थी वो इंटीग्रेट करनी थी। और भाई ये खबर बहुत गर्मा गर्म खबर है क्योंकि जब भी कोई नए फोन्स के रेंडर सामने आते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पर आप बहुत ज़्यादा मैसेज करने लग जाते हैं कि भाई ये कब Pakistan में आएगा। तो Pakistan की मार्केट को थोड़ा सा हमें भी समझने की ज़रूरत है। बहरहाल यहाँ पर samsung का A54 5G कुछ रेंडर सामने आए हैं, ये 360 रेंडर्स हैं आज जहां पर शेप और थोड़ा बहुत आपको रियर कैमरा मॉड्यूल का डिफरेंस देखने को मिलेगा। ऑल्दो बाकी स्पेसिफिकेशन नहीं बताई गई, आ, बस ये है कि आपको रियर पर जो कैमरा मॉड्यूल है वो पहले की निस्बत जैसा कि A53 में मिल रहा है, एक आपको रेक्टेंगल्स के शेप में कैमरा सेटअप लेआउट मिलता है, बट यहाँ पर वो कैमरा मॉड्यूल हटा दिया है, बस आपको जो है वो ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा जैसा कि हमें A32 में मिलता था या जैसे हमें नोट 20 जो अल्ट्रा है उसके अंदर हमें देखने को मिला था, तो राइट नाउ इसी टाइप का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, बस कैमरा मॉड्यूल नहीं रखा गया। और स्क्रीन साइज 6.4 इंचेस का बताया जा रहा है और 2023 के जनवरी में samsung अपना A54, अभी तक रूमर्स हैं ये A54 जो है वो इंट्रोड्यूस करवाने जाएगा। तो लेट्स सी, देखते हैं कि भाई इस दफ़ा A54 कितनी क्रेजी स्पेसिफिकेशन लेके आता है। बट मेरा गट फीलिंग ये है कि शायद A53s को लॉन्च किया जाए, जैसे कि samsung ने A52 के बाद A52s को लॉन्च किया था और उसको कंटिन्यू किया था। फिर मार्च अप्रैल में जाके कहीं पर जाके अप्रैल और मई के अंदर जाके जाके हमें जाना A53 series, A73 series देखने को मिली थी। तो राइट नाउ यही अपडेट है Samsung A54 को लेके। वेल दोस्तों, इस अपडेट की बात करते हैं तो Vivo X90 series 22 नवंबर को चाइना के मार्केट में इंट्रोड्यूस करवाई जा रही है। दो महीने बाद ग्लोबल कहीं पर लॉन्च होने वाले हैं। कुछ की स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं तो बताया जा रहा है कि Vivo X90 series debut करेगी। फिलहाल X90 Pro और X90 सिंपल की बात की जा रही है कि आपको डेब्यू करती हुई मिलेगी डायमेंसिटी 9200 वाले चिपसेट के साथ, जो कि फोर एन एम टेक्नोलॉजी पर है और हमने 9000 भी देखा था, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज था। तो डायमेंसिटी की जो 900 सीरीज और 9000 सीरीज होने वाली है, काफ़ी पावरफुल चिपसेट होने वाली है। साथ के साथ यहाँ पर कैमरास के बारे में भी कुछ बताया गया है कि रियर साइड पर 50 मेगापिक्सल का सोनी I am x seven fifty eight वाला सेंसर देखने को मिल जाएगा। फिलहाल ऑप्टिकली स्टेबलाइजेशन को नहीं मेंशन किया गया और उसके साथ साथ ही बताया जा रहा है कि अल्ट्रा वाइड सेंसर भी यहाँ पर आपको सोनी का देखने को मिलेगा। और आपको यहाँ पर जो है वो ओमनी विजन सेंसर जो है 64 मेगापिक्सल का वो देखने को मिलेगा और दो पोर्ट्रेट लेंस रियर साइड पर फॉर पोर्ट्रेट फोटोग्राफी आपको मिलेगी। बाकी वही जाइस के एल्गोरिथम की इंटीग्रेशन मिलेगी, टी स्टार की कोटिंग आपको देखने को मिल जाएगी। और यहाँ ये भी बताया जा रहा है कि 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होने वाला है, कर्व डिस्प्ले होने वाला है। बाकी क्या स्पेसिफिकेशन होगी तो बाईस नवंबर को क्लियर हो जाएगा। तो X90 और X90 Pro और X90 Pro Plus अगर लॉन्च होते हैं ग्लोबल मार्केट में तो ये जनवरी में लॉन्च होते हुए मिलेंगे, बट पाकिस्तानी मार्केट में आपको मार्च या अप्रैल तक देखने को मिल सकते हैं। और X90 series के बारे में मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा क्वेश्चन कर रहे थे, तो भाई X90 series के लिए वेट करना है तो मार्च का आपको वेट करना पड़ेगा। वहीं पर बात करते हैं लोकल पाकिस्तानी वीवो प्रोडक्ट्स की। वीवो V25 भाई डिलेड है फिलहाल और प्रोबेबली दिसंबर मिड या दिसंबर एंड पर आपको जाके मिले, लेकिन उससे पहले वीवो के वाई सीरीज के दो फोन आएंगे। एक तो अभी रिसेंटली कोई अगले वीक में आपको Y22 लॉन्च होता हुआ मिलेगा और उसके बाद आपको वीवो का Y35 एक मॉडल है जो कि स्नैपड्रैगन 680 के साथ आता है, फ्रंट 16 मेगापिक्सल है, रियर 50 मेगापिक्सल है, आईपीएस पैनल है, 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, 44 वाट की फास्ट चार्जिंग है। ये आपको पाकिस्तानी मार्केट में प्रोबेबली नवंबर एंड या आपको दिसंबर के पहले वीक में देखने को मिल सकता है। तो फिलहाल वीवो के we series का कोई फ़ोन आपको अगले कुछ महीने, मतलब अगर ये एक महीना लगाते हैं हम 30 डेज के अंदर नहीं मिलेगा, उसके बाद ही आपको पाकिस्तानी मार्केट में देखने को मिल सकता है। अनफॉर्चुनेट इस टाइम डॉलर और इंपोर्ट की वजह से ये हालात बन चुके हैं। और आते हैं भाई xiaomi ग्रुप की तरफ। ली जून xiaomi के जो ऑनर हैं वो ये कहते हैं कि भाई हम दुनिया में पहली बार, हम we will be the first company who will introduce Snapdragon 8 Gen 2 with their flagship phone. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये क्लियर कट उन्होंने कह दिया है। दैट मीन के xiaomi की कुछ फ्लैगशिप सीरीज आने वाली है दिसंबर के महीने में। पहले तो रूमर्स ये थे कि xiaomi 13 और 13 प्रो करके कुछ मॉडल आएंगे, लेकिन अब कुछ डब्बे सामने आ रहे हैं जहां पर xiaomi की 14 सीरीज देखने को मिल रही है। तो प्रोबेबली इस दफा 13 सीरीज को स्किप करके, क्योंकि लास्ट ईयर 12, 12 प्रो और 12S इस तरह 12S अल्ट्रा टाइप के मॉडल मिले थे, तो इस दफा हमें xiaomi 14 मिले, क्योंकि ये जो बॉक्स सामने आ रहे हैं ये यही बता रहे हैं कि फिलहाल xiaomi 14 जो है वो लॉन्च किया जाएगा। और, और, और भी कुछ की स्पेसिफिकेशन है जिनको आज तो मैं डिस्कस नहीं करूंगा, एग्जैक्ट जब कंफर्मेशन हो जाएगी तब हम डिस्कस करने वाले हैं। लोकल पाकिस्तानी मार्केट की बात करते हैं तो xiaomi 12T Pakistan में लॉन्च नहीं होगा, xiaomi 12 Lite नहीं हो रहा, अनफॉर्चुनेट ये सारी इंपोर्ट वाली प्रोडक्ट्स थी जो कि Pakistan में लॉन्च नहीं होगी। लेकिन xiaomi का सब ब्रांड Redmi जो कि Pakistan में काम करता है, Redmi कल या परसों अपना बजट रेंज सेगमेंट का फोन जो है वो लॉन्च करने जा रहा है, जिसको Redmi A1 Plus बोला जाएगा। बीस हजार रुपए से नीचे या बीस हजार रुपए तक का ये फोन होने वाला है। करंटली इस प्राइस में बहुत से फोन्स मिसिंग है, तो राइट now xiaomi दोबारा से एंट्री करने जा रहा है और ये बजट रेंज सेगमेंट हो चुका है पाकिस्तानी मार्केट का। तो लेट्स सी किस किस तरह के यूजर को टारगेट किया जाता है। वैसे बीस हजार रुपए में फोन मिल जाता है ना, ये गनीमत है, ब्रांड न्यू फोन मिल जाता है, ये गनीमत है। बाबू और अंकल और आंटियों के लिए बेहतर है। बहरहाल अगर टीनेजर्स या अगर यूथ की बात करते हैं तो भाई आपको चाहिए क्रेजी स्पेसिफिकेशन जो कि फिलहाल बॉक्स पैक वालों फोन्स में देखने को नहीं मिलेगी। और भाई realme ने लॉन्च कर दिया अपने realme 10 Pro, 10 Pro Plus। Unfortunate Pakistan की मार्केट में डिलेड है। 10 Pro जो है वो आपको I P S L C D 120 hertz का रिफ्रेश रेट, साथ के साथ 108 मेगापिक्सल और आपको हार्डवेयर जो है वो स्नैपड्रैगन 695, इतनी क्रेजी स्पेसिफिकेशन नहीं है। जो प्रो प्लस है ये क्रेजी चीज़ है क्योंकि realme की तरफ से ये कर्व डिस्प्ले के साथ आता है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट लेके आता है, एमोलेड है, 1080p का रेजोल्यूशन है, हार्डवेयर डायमेंसिटी 10000 वाला, 10080 वाला, 1080 वाला आपको मिलेगा, जो कि रिसेंटली हम लोगों ने Redmi की Note 12 Pro सीरीज को एक्सपीरियंस किया, उसके अंदर में देखने को मिला है। No doubt mid range segment का एक पावरफुल चिपसेट है, लेकिन फ्लैगशिप लेवल को कंपीट नहीं कर पाता। 5G अवेलेबल है यहाँ पर, फैब्रिकेशन प्रोसेस अच्छा है, 6 nm है, पावर एफिशिएंसी अच्छी है, परफॉर्मेंस अच्छी है, बट भाई स्नैपड्रैगन 855 या स्नैपड्रैगन 865 जैसे हार्डवेयर को कंपीट नहीं करता। तो पाकिस्तानी मार्केट में realme 10 series की अगर हम लोग बात करते हैं तो realme 10 जो मॉडल होगा वो आपको जनवरी के महीने में जाके मिलने वाला है, और अगर 10 Pro या Pro Plus में से कोई फ़ोन लॉन्च किया जाता है तो ये आपको मार्च के महीने में जाके मिलेगा। उससे पहले लोकल पाकिस्तानी मार्केट में नहीं कुछ लॉन्च हो रहा भाई realme की तरफ से। तो stay tune, be cool, be calm और बी अ स्मार्ट यूजर, और अब आपको सब्र से ही चीज लेनी पड़ेगी। लास्ट नॉट द लीस्ट, कभी कभी कोई कोई कंपनी चुपके चुपके बहुत सारे काम करती है। तो फाइनली यहां पर infinix ने चुपके चुपके अपना फोन अनाउंस कर दिया है। ये infinix zero five G twenty twenty three, मतलब 2023 को एक महीना, मैंने भी आईफोन 11 का रिव्यू किया तो मैंने 2023 लिख दिया। बहुत सारे दोस्तों ने कहा भैया अभी तो डेढ़ महीना पड़ा है। भाई कंपनी अब 2023 की तैयारी कर रही है, 2022 तो तकरीबन एंड होने वाला है, ऑलमोस्ट, अ, सवा महीना या डेढ़ महीने बाद। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं infinix zero five G twenty twenty three की, तो यहाँ पर वही स्पेसिफिकेशन है जो कि infinix zero five G की थी, जो कि पहला फोन था infinix का फाइव जी वाला। और डायमेंसिटी 920 की जगह यहाँ पर डायमेंसिटी ten zero one zero एट जीरो वाला हार्डवेयर जैसा कि मैंने Redmi Note twelve Pro series में जो है एक्सपीरियंस किया है, वही हार्डवेयर कर दिया है, वही आपको बाकी सिमिलर स्पेसिफिकेशन है, वही हंड्रेड एंड ट्वेंटी का आईपीएस पैनल होने वाला है। बस ये दूसरा फोन होगा infinix की तरफ से जो कि आपको 5G ऑफर करेगा और यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का ही रियर कैमरा जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो राइट नाउ कोई क्रेजी स्पेसिफिकेशन नहीं है, बस आठ जी बी दो सौ छप्पन जी बी है, इससे ज़्यादा ब्लैकमेल नहीं होना है भाई आपने, क्योंकि ज़ीरो फाइव जी का भी कैमरा अच्छा नहीं था, नो डाउट परफॉर्मेंस ज़रूर अच्छी थी, बट इस फोन के अंदर भी परफॉर्मेंस ही बेटर होने वाली है। बट पैसे अगर सत्तर अस्सी हज़ार रुपये infinix रेट रखता है ना, तो भाई टाटा बाय बाय कह देना इस प्रोडक्ट का। और ये प्रोडक्ट प्रॉबेबली आपको दिसंबर एंड या जनवरी स्टार्ट में पाकिस्तानी मार्केट में मिल सकती है। इसके अलावा फिलहाल कोई अपडेट्स नहीं थी लोकल Pakistan की मार्केट को लेके। आई होप आप लोग को ये tech bol chal की सीरीज पसंद आई होगी। वैसे आप लोग भी बहुत मिस करते होंगे इस सीरीज को, मैं भी बहुत मिस करता हूँ। इस सीरीज को बनाने का मजा ही बहुत आता है, नई नई चीज़ों के बारे में बात करने का मजा बहुत आता है। बट अनफॉर्चुनेट मुझे पता है कि आप लोग भी आजकल डिसहार्ट हैं और मैं भी बहुत डिसहार्ट हूँ करंटली हालात को लेके, लेकिन दुआ करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला Pakistan के हालात जल्द बेहतर हो जाएंगे और उसी तरीके से दोबारा हम लोग आप लोगों के साथ गपशप लगाया करेंगे जैसा कि पहले लगाते थे, बल्कि उससे भी ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है ना वो आपसे इंटरेक्शन किया करेंगे। सो आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दे इजाजत, मैं हूं अली अब्बास mastech से, Pakistan पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।